हेलो। आज हम बनाएँगे एक ऐसी चटनी जो आप जिस चीज़ के साथ भी खाएँगे उसका टेस्ट डबल कर देगी। आप इसको रोटी पराठे के साथ, दाल चावल के साथ, राजमा चावल के साथ, यहाँ तक कि मेरे बच्चे तो इसे अपने बर्गर में भी लगा कर खाते हैं। और ये बनाने में भी इतनी इजी है कि पंद्रह मिनट में ये तैयार हो जाती है और और काफ़ी दिनों तक स्टोर की जा सकती है, इसलिए आप इसको थोड़ा क्वांटिटी में भी बना सकते हैं। कभी कभी खाना भी फीका फीका बन जाता है तो इस चटनी को आप उस खाने के साथ में सर्व कीजिए तो खाने का टेस्ट भी बढ़ जाएगा। तो चलिए बनाते हैं इस बढ़िया सी चटपटी और मज़ेदार चटनी को। गार्लिक की चटनी बनाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे एक कप गार्लिक और लेंगे पैंतीस से चालीस लाल मिर्चें, जिसमें थोड़ी सी मिर्चों वाली और थोड़ी सी कम मिर्चों वाली होंगी, जिसको कि हम गर्म पानी में पंद्रह से बीस मिनट के लिए भिगो कर रखेंगे। इसके अलावा हमें चाहिए चार टमाटर, थोड़ी सी धनिया की स्टेम्स और एक चुकंदर का आधा टुकड़ा। स्टेम्स को हम इस तरीके से बारीक बारीक काट लेंगे। फिर लेंगे हम एक मिक्सी का जार जिसमें कि हरी लाल मिर्ची और लहसुन डाल के हम उसे कोर्स ग्राइंड करेंगे। और जो ये पानी हमने मिर्ची में भिगो के रखा था वो भी इसमें डाल के पीसेंगे, क्योंकि सूखी सूखी ये पीसने की नहीं। देखिए इसको कुछ इस तरीके का पीस के तैयार करना है, ज़्यादा बारीक नहीं करना है इसको, ऐसे थोड़ा मोटा मोटा ही रखना है। अब हम गैस पे एक कढ़ाई रखेंगे और उसमें करीब आधा कप के करीब हम कोई भी कुकिंग ऑयल डालेंगे और उसमें लहसुन और मिर्ची का पेस्ट डालकर अच्छे से हमें भूनना है इसे। तेल हमें इसमें थोड़ा सा ज़्यादा ही डालना है, क्योंकि ये क्योंकि इस चटनी को हमें थोड़े दिनों के लिए स्टोर करना भी होता है, तो इसलिए इसमें थोड़ा जो तेल होता है वो प्रिजर्वेटिव का काम करता है। अब हमें इसको इतनी देर भूनना है कि इसका ऑयल बिल्कुल अलग हो जाए और जो लहसुन होता है ना उसकी जो कच्चापन होता है वो निकल जाए। कच्चे कच्चे लहसुन की जो स्मेल आती है ना वो अच्छी नहीं लगती। अब इसमें डालेंगे धनिए की स्टेम्स। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है इसके अंदर, इसे आप बिल्कुल मिस मत करिए और इसको भी इसमें डालकर अच्छे से भूनिए। अब जब तक ये भुनता है हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। टमाटर और जो चकुंदर है उसे हम पीस लेते हैं। चकुंदर से इस चटनी में सुंदर, बहुत ही सुंदर कलर आएगा, इसलिए इसे डालते हैं, बाकी इसका इसमें कोई काम नहीं है। टमाटर और चुकंदर को एकदम हमें बारीक पीसना है। देखिए कुछ इस तरीके से।
इस तरीके से ये बिल्कुल बारीक पीस लीजिए और इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए किसी भी चीज़ के, ना टमाटर के। टमाटर के बीज भी अच्छे से पिस जाने चाहिए। अब देखते हैं हमारी लहसुन और मिर्ची का क्या हाल है। ये बहुत अच्छे से भुन गई हैं क्योंकि इसका सारा मॉइस्चर ख़त्म हो गया है। अब हम इसमें डालते हैं अपना टमाटर का पेस्ट और इसे अच्छे से मिलाकर भूनते हैं। चलिए अब हमारी चटनी तो बनती रहेगी, पर अभी तक इस जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ आप उसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलिए, जिससे मेरे जब भी मैं रेसिपी डालूँ तो आपके पास मेरे नोटिफिकेशन आता रहे। अब हम इसमें डालेंगे तीन चम्मच नमक। नमक इसमें थोड़ा ज़्यादा ही पड़ता है क्योंकि चटनी वगैरह में थोड़ा ज़्यादा नमक ही अच्छा लगता है और फिर हमें ये प्रिजर्वेटिव का भी काम करेगा। अब इसे थोड़ी देर के लिए ढक दीजिए और थोड़ी देर बाद देखिए देखिए इसमें कैसे बबल्स आ रहे हैं, लेकिन अभी भी इसे और बहुत देर तक पकना है। अभी इसकी कंसिस्टेंसी भी बहुत पतली है। इसे वापस ढक दीजिए और फिर थोड़ी देर बाद हमें फिर देखना है। इसे बीच बीच में चलाते रहना है जिससे हमारी चटनी नीचे ना लगे। अभी देखिए इसका ऑयल जो है वो अलग होने लग गया है, पर अभी भी इसे और पकाना है। आप अब इसकी देखिए कंसिस्टेंसी, देखिए अब ये कितनी थिक हो गई है और ऑयल भी बिल्कुल रिलीज़ हो गया है, पर अभी भी हमें इसे और थोड़ा सा पकाना है। देखिए अब इसमें छोटे छोटे बबल्स जो आ रहे हैं ना, ये देखिए, जब तक ये ना आए ना जब तक हमें पकाना है। मैं आपको ये चमचे से भी दिखाती हूँ, इसका ऑयल बिल्कुल रिलीज़ हो गया। देखिए ये यहाँ तक हमें इसको पकाना है। अभी इसकी कंसिस्टेंसी और ठीक हो जाएगी थोड़ा ठंडा होने पर, पर अब ये बिल्कुल बन गई है। अब इसे हमें बिल्कुल ठंडा होने तक रखना है और फिर हमें इसमें नींबू या दो चम्मच सिरका डालना है। अगर आप नींबू डालते हैं तो ये पंद्रह से बीस दिन बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। और अगर आपको इसको ज़्यादा टाइम तक, दो या तीन महीने तक अगर आपको इसको रखना है तो आप इसमें दो टेबल स्पून सिरका डालिए। मैंने ये ज़्यादा बनाई है इसलिए मैं इसमें सिरका डालूँगी क्योंकि ये मेरी दो से तीन महीने चलेगी, इसलिए इसमें टू टेबल स्पून विनेगर डाल के इसे चलाकर रख दीजिए। विनेगर या नींबू आपको जब भी डालना है जब ये बिल्कुल ठंडी हो जाएगी। देखिए अभी इसकी कंसिस्टेंसी और पहले से भी थिक हो गई है। अब हम इसको एक बिल्कुल सूखे हुए साफ कांच के बाउल में डालकर रखेंगे, इससे ये दो या तीन महीने तक बिल्कुल सही रहे। अब आप इसे बनाइए और एंजॉय कीजिए। Bye bye.